The clever merchant ये है आज की इंग्लिश की शॉर्ट स्टोरी। हिंदी में करेंगे इसको ट्रांसलेट। इस स्टोरी की हेल्प से आप इंग्लिश के हर एक स्ट्रक्चर को बारीकी से सीख पाएंगे और समझ पाएंगे। इसके साथ ही साथ कई सारे इंग्लिश के नए वर्ड मीनिंग भी यहाँ पर आप सीखेंगे और जो Grammar का पार्ट है उसको भी कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। The clever, clever का मतलब होता है चतुर कह सकते हैं, चालाक। मर्चेंट, मर्चेंट का मतलब व्यापारी, व्यापारी कैसा? क्लेवर। तो यहाँ पर व्यापारी यानी कि मर्चेंट नाउन है, नाउन से पहले यहाँ पर क्लेवर एडजेक्टिव है और द यहाँ पर डेफिनेट आर्टिकल है। किसी निश्चित व्यक्ति की हम बात कर रहे हैं, मतलब सभी मर्चेंट की बात नहीं कर रहे, जो यहाँ पर है मर्चेंट जो क्लेवर है। चलिए स्टोरी यहाँ से स्टार्ट होती है। वंस, एक बार, there was, there introductory, there है यहाँ पर एज अ सब्जेक्ट इसका यूज़ किया गया है सेंटेंस का कंप्लीट सेंस सही तरीके से बैठाने के लिए। और यहाँ पर देयर का हम हिंदी में मीन नहीं निकालेंगे। There was a rich diamond, rich अमीर हो गया, डायमंड हीरो का अ, और मर्चेंट व्यापारी, अ मतलब एक। तो एक व्यापारी था, एक राजा था, एक रानी थी, एक पेड़ था, दो पेड़ थे, तीन पेड़ थे, इस तरीके से ऐसे वाक्यों को हम पूरा करने के लिए सब्जेक्ट के रूप में देयर का सहारा लेते हैं, क्योंकि ये देयर के बिना ऐसे सेंटेंस पूरे बन ही नहीं सकते। तो इस तरीके के वाक्यों में देयर का यूज़ किया जाता है। तो once there was a rich diamond merchant, यानी कि एक बार एक अमीर हीरो का व्यापारी था। तो यहाँ पर वॉज का प्रयोग किया गया है सिंपल पास्ट के वाक्य, विदाउट एक्शन वाले वाक्य, जहाँ पर जो सब्जेक्ट होता है उसकी स्टेट अवस्था की बात करते हैं कि जो सब्जेक्ट वो कैसा है, कौन है, कहाँ पर है, ऐसे वाक्यों में हम वॉज वर का प्रयोग करते हैं विदाउट एक्शन वाले सेंटेंसेस में, बिना वर्ब का प्रयोग किए। से, साधारण से वाक्य है, सिंपल पास्ट का वाक्य है। आगे देखें, अ थीफ एक चोर, हैड बीन फॉलोइंग, तो ये क्या है, कौन सा वाक्य है, कौन सा टेंस का, तो इसको आप इस तरीके से पहचान सकते हैं। हैड का मतलब ये पास्ट टेंस का वाक्य तो है, हैड पास्ट टेंस। बीन यहाँ पर वर्ब की थर्ड फॉर्म है, वर्ब की थर्ड फॉर्म यानी कि हैड के साथ थर्ड फॉर्म, तो परफेक्ट, पास्ट परफेक्ट। वर्ब में यहाँ पर आईएनजी लगा है, वर्ब में आईएनजी लगा होना यानी कि पास्ट का कंटिन्यूअस, परफेक्ट भी और कंटिन्यूअस भी है, तो कौन सा टेंस हो गया, पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस, जहाँ पर सिंस फॉर का यूज़ किया जाता है, समय के साथ भी यूज़ किया जाता है, बिना समय के भी आपको वाक्य मिल जाएंगे। मतलब एक चोर had been following the merchant, merchant को जो है फॉलो यानी कि उसका पीछा कर रहा था, फॉर सम डेज यानी कि कुछ दिनों से उसका पीछा कर रहा था। वन डे, तो ये हो गया पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस, जिसमें हैड बीन के साथ वर्ब की फॉर्म के साथ, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी का प्रयोग होता है। वन डे, एक दिन, द मर्चेंट, वो व्यापारी, द मर्चेंट हो गया, निश्चित हो गया। पहले हमने जब मर्चेंट को पहली बार इंट्रोड्यूस करवाया तो ए आर्टिकल से, लेकिन अब इसकी दोबारा से बात आ रही है तो द आर्टिकल का यूज़ हुआ है। अब वो हमारे लिए नोन हो गया। One day the merchant was carrying, carry करना, ले जाना, ढोना, तो वॉज के साथ कैरी में आईएनजी है, यानी कि पास्ट का ये कंटिन्यूस का टेंस का सेंटेंस है, रहा था, रही थी, इस तरीके से। तो ले जा रहा था एक दिन जो व्यापारी था ना, वो क्या ले जा रहा था, अ लॉट ऑफ कैश, यानी बहुत सारा कैश, नगद, एंड प्रेशियस, प्रेशियस का मतलब कीमती, डायमंड्स यानी कि हीरे, कीमती हीरे ले जा रहा था। ये पास्ट कंटिन्यूस टेंस का वाक्य है। विद हिम यानी उसके साथ, हिम यहाँ उस मर्चेंट के लिए यूज हुआ है। He was caught, he was caught in rain, तो यहाँ पर कॉट है पास्ट पार्टिसिपल के रूप में, वर्ब के थर्ड फॉर्म के रूप में। यहाँ पर इसका मतलब है फंस जाना, तो वो फंस गया था, कहाँ पर, बारिश में फंस गया था। He was caught in rain, तो ये भी सिंपल पास्ट का वाक्य है विदाउट एक्शन वाला, फंस, फंस जाना यहाँ पर कॉट का मतलब है। सो ही एंटर्ड, सो यानी इसलिए उसने एंटर्ड प्रवेश करना, प्रवेश किया अ गेस्ट हाउस, एक गेस्ट हाउस में, टू रेंट, टू रेंट किस लिए, टू रेंट यानी किराए के लिए, क्या किराए के लिए, कमरा, एक कमरा किराए पर लेने के लिए। तो यहाँ पर टू प्लस रेंट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का इन्फिनेटिव का प्रयोग हुआ है एक तरीके से। यहाँ पर जब भी टू के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आ जाती है तो इन्फिनेटिव का यूज़ होता है। कई बार ये पर्पस को शो करता है, उद्देश्य को शो, शो करता है, रीज़न को शो करता है। आगे देखें, the thief also, the thief also यानी कि चोर भी, फॉलोड यानी पीछा किया, हिम उसका, चोर ने भी उसका पीछा किया, मतलब वो जब कमरा ले रहा था वहाँ पर भी उसका पीछा किया। एंड आस्क फॉर, आस्क के साथ अगर फॉर आ जाता है तो इसका मतलब होता है मांगना, तो मांगा, आस्क फॉर, ये आस्क्ड है यानी ईडी लगा है तो वर्ब की सेकेंड फॉर्म है, ठीक है, तो मांगा, और आस्क फॉर का मतलब मांगना, तो मांगा अ रूम, एक कमरा, in the guest house, in the guest house यानी गेस्ट हाउस यानी कि उस गेस्ट हाउस में ही उसने एक कमरा मांगा, उसका पीछा कर रहा था ना। तो there was only, there was तो ये फॉलोड हो गया, आस्क्ड हो गया, वर्ब की सेकेंड फॉर्म, सिंपल पास्ट का वाक्य है। वर्ब की सेकेंड फॉर्म का मतलब सब्जेक्ट के बाद अगर वर्ब की सेकेंड फॉर्म है तो सिंपल पास्ट का वाक्य।
देयर वॉज, अब वॉज का यूज़ हुआ है, देखें यहाँ पर देयर है, वॉज से पहले यहाँ पर देयर का यूज़ हुआ है एज अ सब्जेक्ट, ये भी इंट्रोडक्टरी देयर है, सब्जेक्ट का कंप्लीट सेंस देने के लिए एज अ सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के रूप में देयर का प्रयोग हुआ है। देयर वॉज ओनली, केवल वन वेकेंट रूम था। रूम कैसा था? खाली। वेकेंट का मतलब खाली, ये एडजेक्टिव है, रूम यहाँ पर नाउन है, मतलब कि एक कमरा, आ, सिर्फ एक कमरा खाली था। तो अब सिर्फ एक कमरा खाली था। अगर आप इस सेंटेंस को हिंदी, इस हिंदी के वाक्य को अंग्रेजी में बनाएंगे तो आप देखेंगे कि ऐसा ये सेंटेंस नहीं बनेगा, इसके लिए हमको देयर का सहारा लेना पड़ेगा। So both of them, so इसलिए बोथ ऑफ दैम दोनों, हैड टू शेयर, हैड के बाद में टू लग गया यानी हैड आया, फिर टू प्लस वी वन का प्रयोग, इस तरीके से समझे, हैड के बाद में टू प्लस वी वन का प्रयोग, टू प्लस वी वन यानी कि इन्फिनेटिव। तो यहाँ पर कोई काम मजबूरी में करना पड़ा तो उस सेंस में मजबूरी में भी हो सकता है, ज़रूरत भी हो सकती है, पास्ट में यानी कि मजबूरी में करना पड़ा। तो सो बोथ ऑफ देम, तो दोनों को क्या करना पड़ा, शेयर करना, बांटना, साझा करना, इट यानी उस कमरे को मजबूरी में बांटना पड़ा, साझा करना पड़ा। द थीव्स, द थीव्स यानी चोर का अपोस्ट्रोफी लगकर एस लगा है। हार्ट जो उसका हृदय था, was filled with joy, with joy यानी जॉय से, आनंद से, खुशी से उसका जो हृदय था भर गया था। Both of them kept their suitcase in the room, दोनों ने, दोनों ने रखा, केप्ट यानी रखा, देयर सूटकेस, सूटकेस उनका जो सूटकेस था कहाँ पर, इन द रूम कमरे में रखा। ठीक है, ये भी सिंपल पास्ट का वाक्य है। After some time the merchant went out, go की सेकेंड फॉर्म, कुछ देर बाद जो मर्चेंट वो व्यापारी गया बाहर, फॉर किस लिए गया, किस लिए गया, ठीक है, उसका रीज़न क्या था जाने का, तो फॉर, फॉर के बाद में नाउन, डिनर के लिए यानी कि रात्रि के भोजन के लिए वो बाहर गया। द थीफ सर्च्ड, जो थीफ था उसने तलाशी लेना, सर्च करना, खोजना, ढूंढना, तलाशी लेना, तो तलाशी ली। थ्रू यहाँ पर है, थ्रू किसी में से होकर कुछ करना इस सेंस में भी होता है, तो थ्रू का यहाँ पर है कि सारी, संपूर्ण, यानी शुरू से लेकर अंत तक, ये दूसरा मीन है इसका। The thief the thief searched through the merchant suitcase, चोर ने जो है तलाशी ली संपूर्ण सारी मर्चेंट के सूटकेस की। ठीक है, मर्चेंट सूटकेस है, मर्चेंट के सूटकेस की, अपोस्ट्रोफी लगकर एस लगा है मर्चेंट के बाद आप देखिए तो सारी संपूर्ण तलाशी उसके सूटकेस की ली। सिंपल पास्ट का वाक्य, but he did not find, did not find, ये सिंपल पास्ट का वाक्य है लेकिन ये नेगेटिव है। जब हम पॉजिटिव सेंटेंस बनाते हैं सिंपल पास्ट में तो सब्जेक्ट के बाद में वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग कर देते हैं, जब नेगेटिव बनाते हैं तो डिड नॉट के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, याद रखें डिड नॉट के साथ, डिड नॉट आ गया तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का ही प्रयोग होगा।
एनी डायमंड यानी कि कोई भी डायमंड उसको नहीं मिला, तो फाइंड मिलना, पाना, इस तरीके से फाइंड का यूज़ होगा। वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है डिड नॉट के साथ। आगे देखिए, व्हेन द मर्चेंट रिटर्न, जब मर्चेंट व्यापारी लौटा, ठीक है, रिटर्न सेकंड फॉर्म लौटा, द थीफ सेड यानी थीफ ने, चोर ने कहा, क्या कहा, यहाँ पर इन्वर्टेड कॉमा आएगी, sir I am a thief, कि सर मैं क्या हूँ, मैं चोर हूँ, I am, तो एम का यूज़ हुआ है सिंपल प्रेजेंट यानी कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का वाक्य है। इज एम आर का प्रयोग कर कर हम विदाउट एक्शन वाले वाक्य बनाते हैं, सब्जेक्ट कुछ है कहीं है ऐसा बताने के लिए। तो सब्जेक्ट क्या है, आई एम अ थीफ, तो आई यहाँ पर सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट एक चोर है, तो आई एम अ थीफ, तो थीफ होना यहाँ पर कोई एक्शन नहीं हो रहा, विदाउट एक्शन वाले सेंटेंसेस, ठीक है। I am a thief, I search, मैंने तलाशी ली, for diamond in your bag, for यानी इंटेंशनली कोई पर्पस होता है, ठीक है, तो आई सर्च, तो वहाँ पर फॉर का यूज़, आई सर्च्ड फॉर, मैंने तलाशी ली, किसकी, फॉर डायमंड, डायमंड की, इन योर बैग, आपके बैग में, लेकिन but I did not find, did not के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म याद रखें। सिंपल पास्ट का जब भी वाक्य बनाएंगे तो सिंपल पास्ट का नेगेटिव जब भी वाक्य बनाएंगे तो डिड नॉट हो जाएगा, डिड नॉट का इस्तेमाल करेंगे, डिड नॉट के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का ही प्रयोग करेंगे। पॉजिटिव बनाएंगे तो वर्ब की सेकेंड फॉर्म का प्रयोग। I did not find them, मतलब दैम यानी जो डायमंड है उनकी बात हो रही है, तो मुझे जो है डायमंड नहीं मिला। द मर्चेंट स्माइल्ड, मर्चेंट जो है मुस्कुराया, एंड सेड बोला, क्या बोला, द डायमंड्स जो हीरे हैं, आर है, प्लूरल सब्जेक्ट है, डायमंड्स है, इसलिए आर का प्रयोग हुआ है। विदाउट एक्शन वाला सिंपल प्रेजेंट यानी कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का वाक्य विदाउट एक्शन वाला कहाँ पर है, इन योर सूटकेस, तुम्हारे सूटकेस के अंदर जो है वो डायमंड है। आई न्यू, न्यू, नो का मतलब जानना, तो सेकेंड फॉर्म है न्यू यहाँ पर। मैं जानता था दैट कि you would never search there, you would never search there. देखिए वुड के साथ यहाँ पर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, तो जब भी नैरेशन की बात है, ठीक है, नैरेशन में ऐसा यूज़ होता है, नैरेशन के सेंटेंस जब डायरेक्ट से इनडायरेक्ट सेंटेंसेस बनाते तो इस तरीके से ही सेंटेंसेस बनाए जाते हैं, ठीक है। एक तरीका तो ये विल की जगह वुड का प्रयोग। दूसरा कि पास्ट में जब भी हम फ्यूचर की बात करते हैं तो वुड का यूज़ करते हैं पास्ट के फ्यूचर के लिए, ठीक है। और यहाँ पर भी देख सकते हैं न्यू वर्ब की सेकेंड फॉर्म है, यहाँ पर विल की जगह वुड का प्रयोग। तो क्या है इसका मतलब, I knew that you would never search there, कि मैं जानता था कि तुम क्या नहीं करोगे, कभी भी वहाँ पर तलाशी नहीं लोगे, वहाँ पर नहीं खोजोगे। तो ये थी स्टोरी, छोटी सी कहानी। तो उम्मीद है आपको समझ में आई होगी, क्योंकि यहाँ पर मैंने टेंसेस के हर एक स्ट्रक्चर को समझाने की कोशिश की थी।